साथियों का स्वागत है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं भौतिक विज्ञान के एक महत्वपूर्ण टॉपिक ताप और ऊष्मा। और अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो जरूर करिएगा। आइए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, एक कथन दिया गया है और कारण बताया गया है, ये दोनों को देखना है। कथन है, तांबे के एक टुकड़े को तथा कांच के एक टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया जाता है, उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। तो ये कथन तो आपका क्या है, सही है। और कारण बताया गया है कि तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है। तो कथन और कारण दोनों सही है। तो आइए देखते हैं ऑप्शन में कौन सा दिया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अच्छा पूरा देखना पड़ेगा है ना, स्पष्टीकरण भी देखना पड़ेगा। तो यहाँ से देख लेते हैं स्पष्टीकरण है कि नहीं है। तो ये जो कारण है, है ना, इसका स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा ये कथन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके पास ए और बी दोनों सही तो है, लेकिन आर ए की स्पष्टीकरण नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, परम शून्य ताप क्या है? तो परम शून्य ताप होता है सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, यदि किसी गैस का आयतन 27 अंश सेल्सियस पर संपीड़ित मूल का आधा रह जाए तो उसे किस ताप पर गर्म किया जाए कि पुनः आयतन प्राप्त कर सके? तो ये तापमान होगा 327 अंश सेल्सियस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, कथन और कारण दिया गया फिर, तो ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जल का क्वथनांक घटता है। तो घटता है, ये तो आपका कथन सही है। कारण दिया गया है ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब बढ़ता है, बढ़ता नहीं घटता है बल्कि, है ना। तो कारण गलत है, कथन आपका सही है। तो ये देखते हैं कौन सा ऑप्शन में है ये। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये सही है परंतु आर गलत है। फिर दिया गया है कथन, इसमें बताया गया है कि तापमान वृद्धि के साथ ग्लिसरीन की श्यानता बढ़ती है। तो श्यानता बढ़ती नहीं घटती है। तो ये कथन तो आपका गलत हो गया, जबकि इसमें कारण बताया गया है कि तापमान में वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। कारण सही है लेकिन कथन आपका क्या है, गलत है। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए गलत है परंतु आर मतलब कारण सही है। अगला है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि, इसका कारण होता है कि अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है, इस वजह से जल्दी पक जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है कि शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई क्या होने लगती है? चौड़ाई भी बढ़ने लगेगी। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो एयर कंडीशनर और एयर कूलर दोनों तापक्रम नियंत्रित करने का काम करता है, ये आपका सही है। अगला दिया गया है एयर कंडीशनर और एयर कूलर दोनों आर्द्रता नियंत्रित करता है, आर्द्रता नियंत्रित नहीं करता। आगे चेक कर लेते हैं, एयर कंडीशनर आर्द्रता नियंत्रित करता है परंतु एयर कूलर आर्द्रता नियंत्रित नियंत्रित नहीं करता है, तो ये भी आपका कथन सही है। अगला दिया है दोनों वायु की गति नियंत्रित करने का काम करता है, तो ये भी करता है। तो गलत कौन सा हो गया आपका? ऑप्शन नंबर बी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है कथन दिया गया है, इसमें कथन दिया है कि अंतरिक्ष आधारित सौर ऊर्जा को ऐसा सुझाया जाता है कि राष्ट्रीय लक्ष्य बनाना चाहिए, तो ये कथन आपका सही है। कारण देख लेते हैं, कारण क्या दिया गया है कि एस बी एस पी मतलब अंतरिक्ष आधारित सौर ऊर्जा की आपूर्ति वर्ष वर्ष में बिना रुके निन्यानवे प्रतिशत है और इसके अलावा ऊर्जा की बहुतायत में उपलब्धता नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर को बताना है। तो ये भी आपका सही है, कारण भी सही है, कथन भी सही है। देखते हैं कि इसमें हाँ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, इसमें भी कथन दिया गया है कि बर्फ का टुकड़ा पेय को ठंडा बना देता है, तो कथन तो सही है। कारण बताया गया है कि बर्फ पिघलने पिघलाने के लिए पेय से गुप्त ऊष्मा लेता है जिससे पेय ठंडा हो जाता है, तो ये आपका कारण भी क्या है, सही है। तो कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की व्याख्या कर रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, इसमें भी कथन के रूप में दिया गया है। कथन में बोला गया है यदि फ्रीजर पर बर्फ इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर में शीतलन बुरी तरह प्रभावित हो जाता है। ये कथन आपका क्या है, सही है। और कारण बताया गया है कि बर्फ एक दुर्बल चालक होता है, तो ये भी आपका कारण भी सही है। तो कथन और कारण दोनों सही है और ये स्पष्टीकरण करता भी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि जब सिले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वह कुरकुरे हो जाता है।
तो कुरकुरे हो जाता है। इसका प्रमुख कारण है कुरकुरे होने का कि फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है, इसके इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि वह थर्मामीटर जो 2000 अंश सेल्सियस मापने हेतु प्रयुक्त किया जाता है वह कौन सा होता है? तो वह होता है पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, कथन और कारण दिया गया है। कथन बताया गया है कि बड़े शीतगृह संयंत्र प्रशीतक के रूप में अमोनिया का उपयोग करते हैं, जबकि घरेलू प्रशीतित्र है ना रेफ्रिजरेटर्स क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स सीएफसी का उपयोग करते हैं। तो ये कथन तो बिल्कुल सही है। कारण भी देख लेते हैं कि अमोनिया को कम दाब एवं परिवेश ताप पर द्रवित किया जा सकता है, तो द्रवित नहीं किया जा सकता। तो कारण आपका क्या है? गलत है, लेकिन कथन सही है। तो आइए देखते हैं कौन सा ऑप्शन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, कैलोरीमीटर सामान्यतः बनता है, किसका बनता है? तो तांबे से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, जब जल को शून्य अंश से सौ अंश सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो जल का आयतन क्या होने लगेगा? तो जल का आयतन पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, फ़ारेनहाइट पैमाने पर अंठानवे दशमलव छः अंश तापमान सेल्सियस पैमाने पर, सेल्सियस पैमाने पर क्या होगा ये फ़ारेनहाइट? तो सैंतीस अंश सेल्सियस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि पानी 212 अंश फ़ारेनहाइट या 100 अंश सेल्सियस पर उबलता है और 32 अंश फ़ारेनहाइट या शून्य अंश सेल्सियस पर पिघलता है। यदि किसी दिन का तापमान 35 अंश सेल्सियस है तो वह किसके बराबर है? तो ये बराबर होता है पंचानवे अंश फ़ारेनहाइट के बराबर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित तापमान पर क्या होने लगता है? उबलने लगता है। तो ये उबलता है सौ अंश सेल्सियस से कम पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घटने लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्योंकि इसका प्रमुख कारण होता है कि भाप में गुप्त ऊष्मा अधिक होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि जब पानी में नमक मिलाया जाता है तो निम्न में से कौन सा परिवर्तन होता है? तो इसमें परिवर्तन होता है क्वथनांक बढ़ता है और जमाव बिंदु घटने लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि ठंड के दिनों में लोहे के टुकड़े और लकड़ी के टुकड़े को प्रातः काल में छुए तो लोहे का टुकड़ा ठंडा लगता है। इसका प्रमुख कारण है क्योंकि लकड़ी की तुलना में लोहा ऊष्मा और ताप दोनों का क्या है, अच्छा सुचालक होता है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, पसीने का मुख्य उपयोग क्या होता है? तो पसीने का मुख्य उपयोग होता है कि शरीर के ताप को क्या करना, नियंत्रित करना। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, थर्मस बोतल में पेय पदार्थ को कुछ समय तक उसी ताप पर रखने के लिए उसकी दीवारों पर किसकी परत लगाई जाती है? तो उसकी दीवारों पर परत लगाया जाता है रजत परत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है, इसका प्रमुख कारण होता है कि दाब अधिक होता है, जिसके कारण पानी उबलने लगता है और खाना जल्दी बन जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जल वाष्प ग्रहण करने की क्षमता भी क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होता है? तो ये होता है ऋण चालीस अंश पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, ग्रीष्म काल में आर्द्र ऊष्मा का अनुभव होता है जब मौसम क्या होगा, उमस वाला होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, गर्मियों में सफेद कपड़े पहनना ज़्यादा आरामदेह होता है, क्यों? इसका प्रमुख कारण है क्योंकि वे अपने ऊपर पड़ने वाले सारे ऊष्मा को परिवर्तित कर देता है सफेद रंग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, थर्मोस्टेट वह यंत्र है जो क्या करता है, किसी निकाय का तापक्रम स्वनियंत्रित करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का क्या कार्य होता है? तो इसका प्रमुख काम होता है एक समान तापमान को बनाए रखने का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जब दो विभिन्न ताप वाली वस्तुओं को आपस में मिलाया जाता है तो मिश्रण का तापमान कैसा होता है? तो इसका तापमान होता है अधिक ताप वाली वस्तु के ताप से कम, लेकिन कम ताप वाली वस्तु के ताप से थोड़ा अधिक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा कि ताप का SI मात्रक क्या होता है? तो इसका SI मात्रक होता है केल्विन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, केल्विन पैमाने के किस बिंदु पर जल उबलता है? तो जल उबलने लगता है तीन सौ तिहत्तर अंश केल्विन पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ठंडे प्रदेशों में जहां तापमान शून्य अंश सेल्सियस तक चला जाता है, वहां किसान अपने फसलों को नुकसान से बचाने के लिए खेतों को पानी से भर देता है। तो भरने का मेन वजह होता है क्योंकि पानी की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है, इस वजह से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला है, तापमान को कितना कम कर देने से सभी गैस शून्य आयतन घेरेगी? तो यदि ताप को कितना कम किया जाए तो ऋण तीन सौ, सॉरी, दो सौ तिहत्तर अंश सेल्सियस कम किया जाए तब ये क्या होने लगेगा, गैस शून्य आयतन घेरेगी, जिसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, कार्बोरेटर किस इंजन में होता है? तो कार्बोरेटर होता है पेट्रोल इंजन में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, sorry A. अगला प्रश्न है, कणों के द्वारा हीट ट्रांसफर की क्रिया को क्या कहा जाता है? जिसको कहा जाता है कंडक्शन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि एक ग्राम वाले पदार्थ का तापमान एक अंश सेल्सियस बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है विशिष्ट ऊष्मा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कपड़ों को सुखाने के लिए निम्नलिखित अवस्थाओं का कौन सा समूह उपयुक्त होता है? तो ये उपयुक्त होता है प्रबल वायु और हो जाएगा आपका उच्च ताप और शुष्क वायु, ये उपयुक्त होता है, उच्च आर्द्रता की आवश्यकता नहीं होता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि जब पानी को शून्य अंश सेल्सियस से चार अंश सेल्सियस के बीच गर्म किया जाता है तो उसका आयतन क्या होने लगेगा? तो उसका आयतन घटने लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ऊर्जा उत्पादन के लिए आवश्यक ताप नाभिकीय अभिक्रियाएं होती है। तो नाभिकीय अभिक्रियाएं होती है तारों के अंदर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, एक गोल, एक घन और एक वृत्ताकार प्लेट दो सौ सेल्सियस तक गर्म किए जाते हैं और ठंडे होने के लिए छोड़ दिए जाते हैं, उनमें कौन सी या उनमें क्या शीघ्र अति शीघ्र ठंडा होगा? तो जल्दी शीघ्रता से ठंडा हो जाएगा वृत्ताकार प्लेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है क्योंकि जमने पर जल का आयतन क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जब पानी को शून्य अंश सेल्सियस से दस अंश सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो इसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा कि कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोल कर रखने से क्या होता है? तो आप अंततः कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न है कि जल के आयतन में क्या परिवर्तन होता होगा यदि तापमान 9 अंश सेल्सियस से गिरकर 3 अंश सेल्सियस से कर दिया जाए, तो इसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसमें प्रभाव पड़ता है कि आयतन पहले घटेगा और फिर बाद में क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर के अंदर का उच्चतम ताप किसके ऊपर निर्भर करेगा? तो निर्भर करता है ऊपर के क्षेत्र का क्षेत्रफल व उस पर रखा गया वजन पर। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो उनका तापमान होता है सैंतीस अंश सेल्सियस। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, बादल आच्छादित रातों रातें स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती है क्योंकि इसमें होगा क्या? तो बादल पृथ्वी तथा हवा से ऊष्मा का विकिरण रोकता है, इस वजह से। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, कथन और कारण दिया हुआ है, तो ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखता है। तो गर्म रखता है क्या? तो हाँ, लेकिन इसका कारण जो बताया गया है, ऊनी रेशे एक विशेष प्रकार के प्रोटीन के बने होते हैं जो ऊष्मा के कुचालक होते हैं, तो ये गलत है। कथन सही है, कारण आपका गलत है। तो कौन सा ऑप्शन में देखते हैं, तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, स्वचालित इंजन हेतु निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त किया जाता है? तो हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त किया जाता है एथिलीन ग्लाइकॉल। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर एल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, तो इसका प्रमुख कारण होता है क्योंकि एल्कोहल का द्रव्यांक निम्नतर होती है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा और इसी प्रकार की लगातार वीडियो मिलता रहे इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।